हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे India women versus New Zealand women के बीच यहाँ पे third and final one day match होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट है कि एज ऑलवेज आपके लिए इस वीडियो में आपके लिए फिर से फ्री गिव अवे रखा गया। एक सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, उसका आपको आंसर करना है और आप फ्री में अमाउंट विन कर सकते हो। वो क्वेश्चन मैं आपसे वीडियो में आगे पूछने वाला हूँ, इसलिए वीडियो से जुड़े रहना। एक तो इस वीडियो में आपको स्मॉल लीग की टीम मिलेगी, वो भी दोनों ही कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग, चाहे टेन प्लस होना चाहे seven plus, plus grand league के आपके साथ यहाँ पे हम छः टीम शेयर करेंगे। Plus weather news, pitch report, कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी टीम वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस आपके साथ यहाँ पे हम बाई की पिक्स भी शेयर करने वाले हैं। देखो, अगर आप लॉन्ग टर्म में हमारी तरह ऐसा अच्छा खासा लाखों में अर्न करना चाहते हो, विन करना चाहते हो, और ऐसी ऐप चाहिए जिस पे अपना टीडीएस बचाना चाहते हो आप और जीएसटी बचाना चाहते हो, डेफिनेटली आपको हमारा Telegram channel ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमारा Telegram channel आपको ज्वाइन कैसे करना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, दो मिनट दे के बड़ा ध्यान से सुनना। देखो, फॉर एग्जांपल आप हमारी किसी वीडियो के नीचे जा सकते हो, जो आप हमारी वीडियो देख रहे हो अभी, तो उस वीडियो के नीचे वो कमेंट सेक्शन मिलेगा जहाँ पे आप कमेंट करते हो। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर हमेशा आपको एक ब्लू कलर का लिंक दिखाई देगा जिस पर टेलीग्राम करके लिखा होगा, ऐसा ब्लू कलर का लिंक। जैसे इस पर क्लिक करोगे हमारा Telegram channel ओपन हो जाएगा, फिर उसको ज्वाइन कर लेना है। बिल्कुल फ्री चैनल है हमारा, बिंदास जाके ज्वाइन करो, एक भी रुपये देने की जरूरत नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। फाइनल फाइनल टीम और सारी फाइनल टीम और सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके यहीं शेयर होंगी। प्लस Instagram आप बैकअप के लिए ज्वाइन करके, मतलब Instagram पर हमें कोई वन टू वन क्वेश्चन पूछना चाहती है या कोई हमसे कोई चैट कोई प्रॉब्लम हो तो हम one to one to one chat कर सकते हो। और व्हाट्सअप आप बैकअप के लिए ज्वाइन करके रखो। तीनों लिंक हमारे बिल्कुल फ्री है, जिसमें टेलीग्राम का बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं मिलेंगी। बाकी लोग फैंटेसी खेलते जरूर है, पर फैंटेसी में लगे तो लॉस लॉस में रहते हैं, उसके पीछे काफ़ी रीजंस होते हैं, जिसमें से एक बड़ा रीज़न है इन्वेस्टमेंट। तो उसके ऊपर मैंने एक फुल फ्लेज्ड वीडियो बनाई है, तो आप ये वीडियो जरूर देख लेना, बहुत कुछ सीख के जाओगे। इतने लोगों ने अभी तक देखा है और इतने लोगों ने लाइक करा है। आई बटन पर इसका लिंक मिल जाएगा ऊपर, तो देख लेना। इस वीडियो के बाद बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखो, गिव अवे क्वेश्चन आपके लिए जो रहेगा, आपको बताना है सोफी डिवाइन, स्मृति मंधाना और सूजी बेट्स, ये तीनों बैटर टोटल कितने रन करने वाले, तीनों का टोटल आपको बताना है। प्राइस रहेगा वो है थ्री हंड्रेड का रहने वाला है और मैक्सिमम एक कमेंट अलाउड है। कंडीशन है वीडियो को लाइक करना, कमेंट आपको hashtag I N women versus N Z women लिखना है। विनर का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे रहेगा, तीन से ज़्यादा विनर हुए तो क्लैश में जिसका टाइमिंग के अकॉर्डिंग आंसर पहले होगा उसको विनर अनाउंस किया जाएगा और एडिटेड आंसर अलाउड नहीं और मल्टीपल आईडी से भी कमेंट नहीं कर सकते। कई यूज़र मल्टीपल आईडी से करते तो उससे बच के रहना है। तो ये गिव अवे आपके लिए क्वेश्चन रहने वाला है। बाकी अगर वेन्यू जो है वो यहाँ पे सेम ग्राउंड है अहमदाबाद का, और वेदर जो है वो क्लियर है, रेन का कोई भी थ्रेट नहीं है। इन्वेस्टमेंट जो रहेगी गुड रहेगा। पैटर्न जो है वो हंड्रेड, मतलब सारा का सारा इस मैच में पर्सनली मैं इन्वेस्टमेंट जो रहेगा मेरा टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन में रहने वाला है और सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में इस मैच में मैं इन्वेस्टमेंट नहीं करने वाला। टीम कौन सी जीतेगी यहाँ पे? आ, मुझे लगता है कि जिस तरीके से दोनों टीम ने अब तक एक एक मैच जीत लिया और अमीलिया करके ना होने के बावजूद भी इंडियन टीम हार गई, जो कि मुझे लग रहा था कि अमीलिया करके ना होने की वजह से न्यूजीलैंड हार जाती, बट फिर भी उन्होंने अच्छा खेला और मैच को जीता है। तो आप सोच सकते हो डिसाइडर मैच एक टक्कर वाला हो सकता है, बट मुझे लगता है फिर भी थोड़ा स्लाइडली अपर हैंड इंडिया का हो सकता है। फॉर्मेट वनडे का एक्सपेक्टेड स्कोर यहाँ पे डेफिनेटली 225 प्लस हो सकता है। टाइमिंग जो है वो इंडिया अकॉर्डिंग डेढ़ बजे दिन में मैच है। और वेदर जो है वो वेदर बता चुका हूँ। जो Pitch Report जो है देखो बैलेंस ट्रैक है, असिस्ट करती है यहाँ पे बैटर्स को थ्रू आउट दी मैच. अगर मैंने आपको पहले मैच में कहा था जैसे सोफी डिवाइन सिंगल डबल करके एक मैच्योर वाली इनिंग खेल रही थी, अगर उस तरीके से अगर कोई बैट्समैन खेले तो एक बड़ी इनिंग बिल्ड कर सकते हैं। और फास्ट बॉलर को यहाँ पे स्टार्टिंग में हेल्प मिलती ही मिलती है। आप देख रहे हो कि स्टार्टिंग में विकेट्स गिर भी रहे हैं नए जो फास्ट बॉलर बॉलिंग कर रहे हैं, और आगे स्पिनर्स जैसे जैसे गेम बढ़ती है जैसे स्पिनर्स के लिए भी हेल्प है। तो एक थ्रू आउट एक ऐसा ग्राउंड है जहाँ पे बैट्समैन हो चाहे बॉलर हो या चाहे स्पिन फास्ट बॉलर या स्पिनर्स हो, सबके लिए कुछ ना कुछ ज़रूर है। और लास्ट दो मैच हो चुके हैं इस ग्राउंड पे इस सीरीज़ में, जिसमें से टोटल पैंतीस विकेट गिरे हैं, पंद्रह विकेट फास्ट बॉलर सब बीस स्पिनर्स ने लिए, तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और जनरली जो वुमेन मैच में से ज़्यादातर स्पिनर्स विकेट ज़्यादा लेते ही हैं, तो यहाँ पे आप फास्ट बॉलर स्पिनर दोनों को एक बैलेंस कॉम्बिनेशन बना के टीम में पिक करके चलना। बाउंड्री डायमेंशन जो रहेगी वो पैंसठ से बहत्तर मीटर की रेंज में रहेगी सामने की, और जो स्क्वायर बाउंड्रीज हैं वो अट्ठावन से बासठ मीटर की रेंज में रहने वाली है, ध्यान रख के चलना। ठीक है, बाकी अगर जो बाकी जो हिस्ट्री में अगर आप टॉप टेन विकेट टेकर्स की लिस्ट भी निकालोगे तो छः स्पिनर्स है, चार पेसर्स है, तो हिस्ट्री भी थोड़ा सा स्लाइडली स्पिनर्स को डोमिनेट करते हुए दिखाती है। एग्जैक्ट Pitch Report मैं आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे दूंगा आ, कि कौन सी पिच में मैच है, बाकी कोई अपडेशन आएगी तो टेलीग्राम पे अपडेट रहेंगे, क्योंकि जब एक ग्राउंड होता है उस पर एक ही पिच नहीं होती, बहुत सारी पिचेस होती है और हर पिच का नेचर अलग होता है। बाकी देखो टॉस का जो रिजल्ट है, मुझे लगता है टीम को पहले बैटिंग करनी चाहिए, क्योंकि सो फार जो रिकॉर्ड है और जो सीरीज़ भी रिकॉर्ड बता रही है कि पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज मिल रहा है, थोड़ा चेस करना टफ हो रहा है टीम्स के लिए। और ड्यू भी नहीं आ रही है तो ये भी दिक्कत, ये भी नहीं है कि बाद में अंडर लाइट्स चेस करे तो बेटर आएगा, ड्यू भी नहीं आ रही है तो इसलिए बैटिंग पहले करना एक बेस्ट डिसीजन रह सकता है। देखो वुमेन में अगर वनडे और और मेंस के वनडे के बारे में बात की तो वुमेन में छः मैच इस ग्राउंड पे अभी तक हो चुके हैं वनडे के, पाँच बार पहले बैटिंग, छः में से पाँच बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है वुमेन में, एक बार चेस करने वाली टीम ने जीरो टाई रहा है। छः बार जो टोटल मैच हुए वुमेन में, जिसमें से दो बार तो दो सौ के नीचे रहा है, दो बार दो सौ से ढाई सौ के बीच में, और ढाई सौ से तीन सौ के बीच में दो बार दो बार रहा है। तीन सौ के ऊपर आज तक कभी बना नहीं है वुमेन्स में। यहाँ मेंस में इकतीस में से पंद्रह पहले तो चेस वाले ने सोलह जीते हैं, और मेंस में भी सिर्फ इकतीस में से चार बार ही तीन सौ के ऊपर गया है, तो उतना हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है, बट एक बैलेंस ट्रैक है। एवरेज स्कोर वुमेन में दो सौ पच्चीस और तो मेंस में ढाई सौ के अराउंड है। एवरेज रन पर विकेट थर्टी टू, एक बैटिंग डिसेंट ग्राउंड में मतलब वनडे में जनरली पैंतीस या चालीस के आसपास होता है, और तो एक बैलेंस है ये बत्तीस है, और लो स्कोर में जाएगा डेफिनेटली, जो लो स्कोर वेन्यू रहते हैं उसमें पच्चीस के अराउंड या बीस तक।
Average run पर विकेट फाइव है, हर ओवर में पाँच रन के एवरेज से रन बनेंगे और फिफ्टी ओवर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका ढाई सौ एवरेज स्कोर आएगा। बेस्ट बॉलिंग फिगर जो है वो है बीस पे चार रुमाना अहमद और बारह पे चार है यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा की मेंस में। रुमाना अहमद बांग्लादेश के स्पिनर हैं। एक सौ तीन है highest individual score Harmanpreet Kaur का इस ग्राउंड पे हरमनप्रीत को खेलना पसंद है और एक सौ बावन है यहाँ पे डेवन कॉनवे का मेंस में जो लास्ट ईयर वर्ल्ड कप में आया था। हाईएस्ट स्कोर टीम का जो लास्ट मैच में आया है वुमेंस में न्यूजीलैंड का टू फिफ्टी नाइन, लोएस्ट बांग्लादेश का है और हाईएस्ट मैन में इतना है, लोएस्ट इतना है। इंडिया पहले बैटिंग करिए किसको बाय करना है, किसको वो पहले बॉलिंग करिए किसको बाय करना है, आगे डिस्कस कर। देखो लास्ट मैच में आपको बाई मैं बाई की तीन पिक दी थी, राधा यादव, अरुंधति रेड्डी, साइमा ठाकुर। राधा यादव ने आपको डबल प्रॉफिट दिया, साइमा ठाकुर ने प्रॉफिट दिया आपको थोड़ा सा ऑलमोस्ट डबल प्रॉफिट के आसपास, मतलब थोड़ा कम दिया। बाकी अरुंधति रेड्डी सिर्फ लॉस में रही थी। बाकी ऑल ओवर अगर अपने तीनों में मेरे कहे अकॉर्डिंग अगर आपने इन्वेस्टमेंट करी होगी तो आप ऑल ओवर अच्छे प्रॉफिट में रहे होंगे। और मल्टी बैगर में मैंने आपको वैसे दीप्ति कहा था, बट मैंने वीडियो देखी होगी तो मैंने वीडियो में आपको बोला था कि दीप्ति, राधा यादव और डिवाइन ये तीन ही दी थी और सबसे ज़्यादा पॉइंट दिए थे मल्टी बैगर में राधा यादव ने। तो राधा यादव सॉरी हाँ राधा यादव ने, तो आपके सबसे ज़्यादा पॉइंट बने होंगे। ठीक है, अगर बात किया यहाँ पे आते हैं पहले बाई की पिक में, मैं सेम ही चीज़ से बोलूँगा, इंडिया अगर पहले बॉलिंग करती है तो इंडिया के बॉलर्स में राधा यादव को बाई कर लेना और दूसरी है यहाँ पे आपके लिए साइमा ठाकुर, इनको आपको बाय करके चलना है। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है इंडिया की और न्यूजीलैंड की टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप सोफी डिवाइन को बाय कर सकते हो। एडन कार्सन रहेंगी, ली तहुहू रहेंगी, तो ये सारे ऑप्शन हैं। अब देखो इस ऐप के ऊपर मैंने फुल फ्लैश वीडियो बनाई तो वो जाके जरूर देख लेना। अगर मैं बोलूँगा इस ऐप के बारे में तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। आई बटन पर इसका लिंक मिल जाएगा, जरूर देख लेना। ReferCode Doctor ही रहने वाला है। ये सारी चीज़ें ध्यान रख के चलना और एक बार आप सीख गए इस ऐप में तो साइड बाय साइड अच्छा अर्न कर सकते हो। देखो अगर बात किया इंडिया के बारे में तो पहले मैच जीत गई थी, दूसरा मैच हार गई। पहला मैच हरमनप्रीत कौर नहीं थी तब भी जीत गई थी, दूसरे मैच में अमेलिया कर नहीं थी न्यूजीलैंड में तब भी न्यूजीलैंड जीत गई थी। तो मतलब मेन मेन प्लेयर जिस टीम के नहीं रहे हैं वो टीम फिर भी जीती है। पॉसिबल Playing 11 जो रहेगी स्मृति मंधाना, इतने अपने वनडे में रहना, पिचासी मैच में छत्तीस सौ के आसपास उन्हें पच्चीस की एवरेज है, सॉरी पैंतालीस की एवरेज और एक विकेट है जो कि अभी रिसेंट अफ्रीका सीरीज़ में आया था। अब बैट्स बैटर है और चेस करना पसंद करती है, बट अभी रिसेंट जो फॉर्म है वर्ल्ड कप से गई हुई है। वर्ल्ड कप में भी सिर्फ श्रीलंका अगेंस्ट हाफ सेंचुरी आई थी, इसके अलावा तीन मैच फ्लॉप रहे थे, अभी तक दो मैच बड़े फ्लॉप रहे हैं, बट स्टिल इंडिया की बेस्ट बैटर है। तो हो सकता है एक आध इनिंग मिल जाए तो उसमें एक बड़ी इनिंग परफॉर्म कर जाए तो ले सकते हो, अदरवाइज़ काफ़ी लोग ड्रॉप कर पे करके भी आ सकते हैं क्योंकि दो मैच वो चली नहीं है, बट आप नहीं कर सकते क्योंकि अगर मंदना थोड़ी सीरियसली स्टार्ट अगर स्टार्टिंग के ओवर निकाल दे तो एक बड़ी इनिंग बिल्ड कर सकती हैं। बाकी Shafali Verma right hand batter है, लेग स्पिन बॉलर है, 26 मैच में 588 रन, 24 की एवरेज और एक विकेट, पावर हिटर है और गेम चेंजर है शेफाली वर्मा।
बट शेफाली वर्मा का दिक्कत आती है कंसिस्टेंसी की। पहले मैच में तैंतीस मारे, दूसरे में ग्यारह मारे, पहले मैच में एक ओवर बॉलिंग भी की थी पर रेगुलर बॉलर नहीं है। वहाँ भी टी ट्वेंटी सीरीज़ में स्टार्ट तो मिल रहा था बट उसको एक बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पा रही थी। तो थोड़ी ऐसी प्लेयर है जिस पर हम ट्रस्ट नहीं कर सकते, इसलिए मैं mini grand league grand league के ज़्यादा रिकमेंड करने वाला, स्मॉल लीग में थोड़ी सेफ नहीं है। अब अभी रिसेंटली साउथ अफ्रीका का टेस्ट सीरीज़ हुई थी, उसमें डबल हंड्रेड भी की थी, तो परफॉर्म तो करती है बट दिक्कत यह है कि कंसिस्टेंसी की दिक्कत है। बाकी यहाँ पे है यस्तिका भाटिया, जो कि मेरे ख्याल से दोनों टीम में विकेट कीपिंग बेस्ट ऑप्शन रहेगी और यस्तिका भाटिया की टेक्निक अच्छी भी है बैटिंग करने में। Left hand batter wicket keeper है, पच्चीस मैच में पाँच सौ बयासी रन है, चौबीस की एवरेज है और वनडे की अच्छी प्लेयर है और टेस्ट टेस्ट प्लेयर भी है अच्छी। बाकी यहाँ पे अगर बात की जाए तो प्रैक्टिस मैच में वर्ल्ड कप में चौबीस किए थे बट बाकी पहले में सैंतीस, दूसरे में बारह। तो दोनों जो न्यूजीलैंड के विकेट कीपर्स में जो ऑप्शन हैं मैडी ग्रीन और इसी गेस से बैटिंग ऑर्डर भी ऊपर है, उनसे टेक्निकली अच्छी भी है, तो मैं इसलिए जाऊँगा। हरमनप्रीत कौर से एक्सपेक्टेशन रहेगी कि एटलीस्ट एक सीरीज जीत के आए, क्योंकि वर्ल्ड कप में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है, वर्ल्ड कप में भी न्यूजीलैंड ने हराया था, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये सीरीज ना हारे। और राइट हैंड बैटर ऑप्शन वाली टीम में कैप्टन एक सौ तैंतीस मैच और छत्तीस सौ रन है, अड़तीस की एवरेज और इकतीस विकेट्स है और बिग मैच प्लेयर है। और लास्ट पहले मैच में निकल की वजह से नहीं खेली थी, पर वर्ल्ड कप अच्छा गया था, बावन not out, चौवन not out, उनतीस not out, पंद्रह और चौबीस रन बनाए थे यहाँ पे लास्ट मैच में। तो मुझे लगता है कि कि यहाँ पे इस मैच में इस ग्राउंड पे हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर भी हरमनप्रीत कौर का एक सौ तीन तो लेके जाएंगे। और मैंने देखा कई बार part time off spin bowling भी कर लेते हैं, क्या पता जरूरत पड़ने पे एक आधा ओवर बॉलिंग भी कर ले। जमैमा रॉड्रिक्स तीस मैच सात सौ दस रन, सत्ताईस की एवरेज, पाँच विकेट, पैंतीस बनाए पहले, दूसरे में सत्रह। और इंडिया की टीम की बेस्ट फील्डर में से देखा जाता है राधा यादव है और एक दूसरी रॉड्रिक्स है। ये बात मैंने आपको लास्ट मैच में ही बोली थी और लास्ट मैच में राधा यादव ने तीन बहुत ब्रिलियंट कैचेस पकड़ी थी। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी रॉड्रिक्स को स्टार्ट जरूर मिल रहा था बट उसको एक बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पा रही। तो अच्छी प्लेयर है बट वही है कि थोड़ा कंसिस्टेंसी का इशू आ रहा है, बड़ी इनिंग में बिल्ड नहीं कर पा रही है। बाकी जनरली मिडल ऑर्डर पे टीम के लिए अच्छा खेलती है, good sweeper of the ball है, मतलब स्वीप शॉट्स बड़े अच्छे खेलती है और एंकर का रोल प्ले करती है। तो mini grand league grand league में ट्राई कर लेना। बाकी तेजल हसाबनीस ने पहले मैच में बयालीस रन बनाए थे अपने डेब्यू में, बहुत अच्छी बैटिंग की है, दूसरे में पंद्रह रन बनाए, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी है दीप्ति शर्मा, इंडिया की बेस्ट बोलूँगा ऑलराउंडर, कैप्टनसी की सेफ ऑप्शन भी है। और पहले में दो एक विकेट, दूसरे में दो विकेट ले गई, नौ से दस ओवर करेंगे, बैटिंग से कंट्रीब्यूट करेंगी। वर्ल्ड कप थोड़ा एवरेज गया था, तो उतना अच्छा नहीं गया, बट स्टिल कैप्टनसी की बेस्ट और सेफेस्ट ऑप्शन है और मल्टी बैगर की बेस्ट ऑप्शन है इस मैच में। अरुंधति रेड्डी फास्ट बॉलर है, दो मैच में तीन विकेट, डेथ ओवर में अच्छे वेरिएशंस करती है। लास्ट मैच में अनफॉर्चुनेटली विकेट मिला नहीं, पहले मैच में एक विकेट मिला, बट टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप गया उसमें बहुत अच्छी बॉलिंग की थी, दो मैच में तीन तीन विकेट ली थी। लास्ट मैच में भले ही विकेट ना मिला हो, उससे पहले भी एक मैच में एक विकेट लिया था। टोटल चार मैच में सात विकेट लिए थे वर्ल्ड कप में। अच्छे वेरिएशन थे इनके पास, प्लस बैटिंग भी कर लेती है पंद्रह बीस रन करने की।
इंडिया अगर पहले बॉलिंग करे तो सिनेरियो में कंसीडर कर सकते हो। बाकी राधा यादव जो है वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और पहले मैच में भी हमने टीम में लिया था, काफ़ी लोग ने मिस किया था, यहाँ भी इसके उनकी वजह से विन अच्छा हुआ। दूसरे मैच में तो उन्होंने अच्छा किया ही, तीन कैचेस पकड़ी, चार विकेट लिए, बैटिंग से फोर्टी एट भी किया था, वाइस कैप्टनसी के एक अच्छी कंटेंडर है सोफी डिवाइन के साथ। तो लेके जाना है यहाँ पे राधा यादव को। बाकी और अपनी टीम में सबसे बेस्ट फील्डिंग करती हैं और स्टैंडर्ड भी बढ़ा है। बाकी यहाँ पे है साइमा ठाकुर, डेथ ओवर में अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं, अगर इंडिया पहले बॉलिंग करेगी तभी लेना, अगर बाद में करेगी तो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। और दो विकेट होती है लास्ट मैच, लास्ट मैच में लास्ट बॉल पे वैसे कैच छोड़ दी थी राधा यादव ने, बट अच्छी फील्डर है वैसे भी, तो कंसिडर करके जाना है। बैटिंग भी अच्छी करी। बाकी प्रिया मिश्रा को मौका मिला, दस ओवर डाला, एक विकेट लिए और अच्छी प्लेयर हैं। और बॉलिंग में देखा मैंने कल टर्न भी अच्छे टप्पे पे करवा रही थी और टर्न भी बॉल को अच्छा करवा रही थी, तो लाइन और लेंथ मुझे काफ़ी अच्छी लगी और फ्यूचर में अगर और मौका मिलेगा तो अच्छा अपने आप को आगे और परफॉर्म कर सकती हैं। तो कैपेबिलिटी ज़रूर है यहाँ पे प्रिया मिश्रा के पास। अब डेथ ओवर में चालीस से पचास ओवर के बीच में यहाँ पे है दीप्ति शर्मा, राधा यादव, अरुंधति रेड्डी और साइमा ठाकुर। ये डेथ ओवर के बॉलर हैं जो चालीस से पचास ओवर के बीच में बॉलिंग करेंगे। अब बेंच में यहाँ पे है रेणुका, हो सकता है टीम रेणुका को मौका दे दे, बट रेणुका ने वैसे कुछ खास किया नहीं पहले मैच में, बट वर्ल्ड कप में पहले सिर्फ ऐसा पावर प्ले बॉलर खेला करती, बट वर्ल्ड कप में डेथ ओवर में ही बॉलिंग करी थी। टोटल चार मैच में सात विकेट लिए थे। इंडिया पहले बॉलिंग करेगी और रेणुका खेलेगी तो मैं ज़रूर लूँगा, अदरवाइज इंडिया पहले बैटिंग बॉलिंग करेगी बाद में बैटिंग करेगी, सॉरी बाद में बॉलिंग करेगी तो शायद मैं रेणुका को नहीं लूँगा। बाकी है दयालन हेमलता, ठीक है, वर्ल्ड कप इतना अच्छा नहीं गया, एक मैच में मौका मिला। यहाँ पे पहले मैच में टी ट्वेंटी में, सॉरी वनडे में ये जो पहला मैच हुआ, और आईपीएल उतना अच्छा, आईपीएल अच्छा गया था, बट उसके बाद एशिया कप में फ्लॉप रही थी। राइट हैंड बैटर है, ऑफ स्पिन बॉलिंग कर लेती है, जैसे पहले मैच में एक से दो ओवर बॉलिंग की थी। Shreyanka Patil generally T twenty में खेलती है, वनडे में चांसेस कम है, और इस साल वुमेन आईपीएल जो हुए थे उसमें हाईएस्ट विकेट टेक कर रही थी। और वर्ल्ड कप भी थोड़ा एवरेज गया। बाकी शोभना आशा ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की थी, सयाली सातघरे right hand batter fast bowler Uma Chetry का एशिया कप उतना अच्छा नहीं गया था गया था। अब इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मैं यही रिकमेंड करूँगा, देखो ड्रॉप करके काफ़ी लोग आएंगे पर मंदना के साथ जा सकते हो। भाटिया इंपॉर्टेंट है, कौर है, दीप्ति है, राधा है, बाकी रेड्डी ठाकुर, ये अगर इंडिया पहले बैटिंग बॉलिंग करेगी तभी लूँगा टीम में, इंडिया पहले बैटिंग करेगी तो शायद मैं ड्रॉप कर दूँ। न्यूजीलैंड के बारे में बात किया है तो न्यूजीलैंड ने recently T twenty world cup जीता है। जनरली ये टीम बाई डायरेक्ट सीरीज हार जाती है। वर्ल्ड कप से पहले ही इंग्लैंड के अगेंस्ट पाँच जीरो सीरीज़ हारी थी, उससे पहले फिर ऑस्ट्रेलिया के साथ तीन जीरो हारी थी। बट कहते हैं ना कि क्रिकेट एक डे का गेम होता है, अगर उस दिन अगर आप अच्छा खेलोगे तो जीतोगे। तो देख लो न्यूजीलैंड ने दो तीन दिन अच्छी गेम खेली और वर्ल्ड कप जीत गई।
पहला मैच हारे, दूसरा जीत गए। पहला मैच में कर अमीलिया कर थी, फिर भी हार गए। दूसरे मैच में अमीलिया कर नहीं थी, फिर भी जीत गए। क्रिकेट में आप किसी की टीम को किसी दिन अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हो। बेट साइट एंड बैटर है, फास्ट बॉलर है और काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है और वुमेन में I think one of most matches खेल चुकी है। अट्ठावन रन बनाए लास्ट मैच में, बॉलिंग नहीं करी। पहले मैच में एक रन बनाया पर पाँच ओवर में एक विकेट लिया। तो सिक्स अमीलिया कर की एब्सेंस में सिक्स बॉलिंग ऑप्शन है टीम के लिए, तो इसलिए मिस नहीं कर सकते। क्या पता एक बॉलर की पिटाई हो तो उसका ओवर कोटा करने के लिए तीन से चार ओवर मिडल ओवर में बॉलिंग कर ले, तो इसलिए मैं टीम में लेके जाने वाला हूँ एज अ प्लेयर। और वर्ल्ड कप में भी तीस बत्तीस रन तो हर मैच में मार ही रही थी और जरूरत पड़ने पर जब मौका मिला था वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट बॉलिंग भी की थी। प्लीमर फ्यूचर है इनकी और अच्छी प्लेयर है। वर्ल्ड कप से पहले उतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं था, पर वर्ल्ड कप में एक अलग ही इंटेंट के साथ आई थी, टीम को अच्छा स्टार्ट दे रही थी, दो तीन मैच में अच्छा परफॉर्म किया और पहले वनडे में भी पच्चीस बनाए, दूसरे में इकतालीस कंसीडर कर सकते हो। लॉरेन डॉन ठीक है, काफ़ी बीच में मौका मिलता नहीं, कभी खेलती है कभी नहीं खेलती, बट रेगुलर कभी मैंने खेलते हुए देखा नहीं इतना रेगुलर। और पहले खेलती थी, फिर टीम ने ड्रॉप कर रखा था काफ़ी टाइम से, बट लास्ट मैच में अनफॉर्चुनेटली रन आउट हो गई। बाकी सोफी डिवाइन वाइस कैप्टन की थी लास्ट मैच में, उसका अच्छा रिजल्ट ही मिला, सेवेंटी नाइन की आठ ओवर में तीन विकेट भी लिया, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि अमीली कर नहीं है तो डिवाइन मुझे लगता है कि एक्सपेक्टेड है कि पूरे ओवर करेंगे। तीन विकेट भी लिया इस मैच में, वाइस कैप्टनसी की भी अच्छी प्लेयर है और वुमेन में one of the most dangerous players में से आती हैं। वर्ल्ड कप थोड़ा एवरेज गया था, बॉलिंग उतनी नहीं की थी, सिर्फ एक मैच में की थी। बैटिंग में भी सिर्फ पहले मैच में इंडिया अगेंस्ट अच्छा गया था, उसके अलावा पूरा वर्ल्ड कप बैटिंग से भी उतना अच्छा नहीं गया था। ब्रुकी हॉलीडे लेफ्ट हैंड बैटर है, फास्ट बॉलर है, बत्तीस मैच, छः सौ इकसठ रन, पच्चीस की एवरेज और सात विकेट। ये इनके करियर स्टैट्स है। और पंट क्राइसिस प्लेयर है, मैंने देखा जब जब टीम फंसती है तो अच्छा परफॉर्म करती ही करती है जनरली। और अगर फिफ्थ पांच बॉलिंग ऑप्शन के बाद न्यूजीलैंड जा रही है, सिक्स्थ सूजी बेट्स है, सेवन्थ यहाँ पे हॉलीडे है, तो सरप्राइजिंगली कभी बॉलिंग कर सकती है एक से दो ओवर, जैसे पहले मैच में एक ओवर किया, दूसरे में बॉलिंग करने का मौका ही नहीं मिला। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी जब जब बॉलिंग करने के लिए थी तब तक विकेट निकाल के दी है, तो आप इसके सिनेरियो पे हॉलीडे को प्रेफर कर सकते हो। और फाइनल जिताने में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था हॉलीडे का। बाकी है मैडी ग्रीन और गेस, आप ले सकते हो, बट मैं यास्तिका भाटिया को लूँगा, इनको आप मिनी Grand League में ट्राई कर सकते हो। मैडी ग्रीन और गेस में गेस प्रेफरेबल रहेगी क्योंकि गेस विकेट कीपर है तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट ही मिलेंगे। बाकी यहाँ पे जेसकर जो अमीलिया कर की बड़ी बहन है, दोनों मैच में अच्छी बॉलिंग करी है और बैटिंग भी कर लेती है, इसलिए अब इंपॉर्टेंट रहेंगी, चाहे टीम पहले बैटिंग करे चाहे बाद में। ली ताहू को मैं जनरली पूरे वर्ल्ड कप देखा होगा आपने, मैं हर मैच में लेता था, बट पहले मैच का इंडिया अगेंस्ट के बाद कभी पूरे मैच वर्ल्ड कप चली ही नहीं, बट सरप्राइजिंगली लास्ट मैच में तीन दस ओवर डाले, तीन विकेट, और सबसे एक्सपीरियंस बॉलर है यहाँ पे इनकी ली ताहू, मेन फास्ट बॉलर, तो लेके जाएंगे। और खासकर से न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करेगी तो फिर तो हंड्रेड परसेंट लेना ही लेना है। बाकी ईडन कार्सन तो पूरे वर्ल्ड कप से अच्छी बॉलिंग कर ही रही हैं, कोई मतलब शक ही नहीं है। अभी तक दो वनडे में भी दो दो विकेट लिए हैं, वर्ल्ड कप में थ्रू आउट पूरे वर्ल्ड कप अच्छी बॉलिंग करी इंक्लूडिंग फाइनल, तो मैं तो मिस करने वाला नहीं हूँ। फ्रान जोनस अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करे तो ज़रूर लेके जा सकते हो, दस ओवर एक्सपेक्टेड है करेंगी। वर्ल्ड कप में भी देखो बीच बीच में आके एक आधा विकेट लेके दिया था जब इंपॉर्टेंट सिचुएशंस आई थी।
Left arm orthodox spin bowler है। अब डेथ ओवर में आपको चालीस से पचास ओवर के कर डिवाइन ताहू बॉलिंग करते नजर आएंगे। बेंच में यहाँ पे अमिली कर अवेलेबल नहीं है, क्वाड्रिसेप मसल इंजरी है और मैंने प्लेयर ऑफ the tournament रही थी वर्ल्ड कप में। बाकी Polly English right hand batter wicket keeper already Gaze अच्छा करे तो मुझे लगता है खिलाएंगे नहीं। डोमेस्टिक में अच्छा परफॉर्मेंस जरूर करती है। हना रोवे का चांस कम है और मैनी मोली पेनफोल्ड तो पहले मैच में सिर्फ पाँच ओवर बॉलिंग की थी, इंजर्ड हो गई थी। वो इंपॉर्टेंट बोलोगे तो देखो मैं बेट्स के साथ जाऊँगा क्योंकि एक्सपेक्टेड है बॉलिंग कर सकती है, डिवाइन है, हॉलीडे को कंसीडर कर सकते हो, कुछ ओवर एक्सपेक्टेड बॉलिंग कर ताहू कार्सन, ये बॉलिंग इंपॉर्टेंट। अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करे तो फ्रान जोनस को रिस्क लेके भी ट्राई कर सकते हो। देखो फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम प्लस Grand League की मैं छः टीम देने वाला हूँ। आप सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं है। अगर आप सेम टीम के साथ किसी भी ऐप पे जा सकते हो। मेरी इन्वेस्टमेंट विजन इलेवन ऐप पे रहेगी। ऑलमोस्ट मुझे चार साल से ऊपर हो गया, ऑलमोस्ट पाँच साल होने वाला है इस ऐप में खेलते हुए। आज तक ना तो मुझे कोई इशू है, ना तो मैंने यूज़र्स को आने दिया है। और जीएसटी और टीडीएस फ्री ऐप है, जो आपको डिपॉजिट में जीएसटी करता है वो भी कंपनी आपके लिए देगी। टीडीएस भी आपको देने की ज़रूरत नहीं है। थर्टी परसेंट जो विड्रॉ पे करता है, टोटल फिफ्टी एट परसेंट की सेविंग है। थोड़ा स्मार्ट बनोगे तो आपका टैक्स बचेगा, तो टैक्स ऑटोमेटिक आपका प्रॉफिट ही है। तो ये सोच के चलोगे तो आप अपना काफ़ी अच्छा पैसा बचा सकते हो और उसी पैसे को मैच में लगा सकते हो। थोड़ा स्मार्ट बनने की ज़रूरत है, ध्यान रख के चलना। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे एक ही चीज़ और बोलूँगा कि इस ऐप के बारे में कि कोई इशू आया तो मुझे Instagram पे मैसेज कर देना। मैंने ऑलरेडी लिंक आपको Instagram का वीडियो के स्टार्टिंग में दे ही दिया है। रेफर कोड साइनअप करते हो डॉक्टर डालना, इससे क्या है कि कंपनी को पता चल जाएगा आप मेरे थ्रू आए हो और इससे अगर कोई भी इशू आता है मैं आपका सोल्यूशन करवा दूंगा। तो ध्यान रख के चलना, रेफर कोड और प्लस फ्री बोनस भी आपको मिल जाएगा। इसकी टीम आपको बाद में देखो। ड्रीम ऐप में जो टीम जो मैंने क्रिएट करी है मैंने ये लिया यहाँ पे यश्तिका भाटिया, मैडी ग्रीन और गेज डिपेंड करता है आप पे। बाकी मैंने मंधना को लिया, आप हॉलीडे के साथ जा सकते हो। हॉलीडे सेवन्थ बॉलिंग ऑप्शन रहेगी टीम के लिए, क्योंकि सिक्स बॉलिंग ऑप्शन जो टीम के लिए है वो है यहाँ पे सूजी बेट्स। वर्मा पे ट्रस्ट नहीं कर रहा। Rodrigues mini grand league, grand league Plimmer को आप एज अ बैटर में उतना ट्रस्ट करता नहीं, थोड़ा एग्रेसिव खेलती है क्रिकेट, पर टेक्निकली अच्छे फ्यूचर है इनकी। डाउन ऑन यहाँ पे साबनी रिस्की Grand League. मैंने कौर को लिया, दीप्ति को लिया, डिवाइन को लिया, बेट्स को लिया है। इसके अलावा मैंने कार्सन को लिया, तहु को लिया है, यहाँ पे यादव को लिया है, कर को लिया, साइमा ठाकुर को लिया। अब रेड्डी के साथ भी आ सकते हो साइमा ठाकुर की जगह। तो मेरे दस प्लेयर ऑलमोस्ट कंफर्म है। इलेवन तक अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करी तो फनाज फरहान जोनस के साथ जा सकता हूँ। Then यहाँ पे अरुंधति रेड्डी को प्रेफर कर सकते हो, पी मिश्रा रिस्क टेकर्स के लिए। और हॉलीडे मेरा लेना है, but hardly seventh bowling option हो चुके हैं टीम के लिए। ठाकुर को मैं जब लूँगा तब इंडिया पहले बॉलिंग करेगी। कैप्टन जो मेरी है दीप्ति है, वाइस कैप्टन मेरी डिवाइन या फिर राधा यादव में से ही रहने वाली है। अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगी तो मैं डिवाइन को ले लूँगा, अगर इंडिया पहले बॉलिंग करेगी तो शायद मैं राधा यादव के साथ जाऊँ। ठीक है, तो ये टीम रहेगी। बाकी Grand League की टीम आपको बाद में देखो। इस मैच में मैंने सेवन प्लस फोर में कॉम्बिनेशन में इन्वेस्टमेंट नहीं की, सारी की सारी टेन प्लस वन में, तो मेरी पूरी हंड्रेड परसेंट ये रहने वाली है। यहाँ पे सेम टीम क्रिएट की है। अच्छा अर्न करना है तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना सीखो और अच्छा पैसा बचाओ। ये मेरी Grand League की टीम वन मैंने बनाई है, सोच के बनाई कि इंडिया पहले बॉलिंग करेगी और मैच को वन साइड विन करेंगी।
ये टीम मैंने क्रिएट की ये सोच के बनाई कि न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करेगी और न्यूजीलैंड मैच को वन साइड विन करेंगी। ये टीम मैंने क्रिएट करी है बॉलिंग फ्रेंडली मैच सोच के कि बॉलर डोमिनेट करेंगे, लो स्कोर बनेगा। ये टीम मैंने सोच के बनाई कि बैटिंग फ्रेंडली मैच होगा, इसमें इंडिया बैटर्स डोमिनेट करेंगे। ये रैंडम टीम है, दोनों टीम के मेन स्पिनर्स को मैंने वाइस कैप्टन कैप्टन किया है। बाकी फाइनल टीम आफ्टर टेलीग्राम पे मिल ही जाए। Telegram channel ध्यान से ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे Telegram channel open हो जाएगा, देन इसको ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं फाइनल टीम टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। बाकी वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और गिव में पार्टिसिपेट जरूर करते रहना। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।